हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। भाई कब कौन सा शो नंबर वन पे आ जाए कुछ कह नहीं सकते, लेकिन इतना कह सकते हैं कि अगर टॉप फाइव में आपके शो ने जगह बनाई हुई है तो कहीं ना कहीं पूरी इंडिया में उसे बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। कई बार होता है कि आप किसी शो को बाइकआउट करते हैं लेकिन उसके चाहने वाले बहुत ज़्यादा होते हैं। फिर चाहे आप मूवी ले लीजिए या फिर टीवी शो ले लीजिए, आप कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन टॉप फाइव में कौन से शो ने बनाई है अपनी जगह BARC TRP week 9 की, तो चलिए बताते हैं वो top 5 show कौन से हैं। नंबर वन की पोजीशन पे आपका हमेशा की तरह है anupama. और भैया टीआरपी तो बहुत गजब निकल कर आई है, हम तो देखकर ही हैरान हो गए हैं, क्या बीआरसी वाले इतने मेहरबान हो गए हैं भाई, एग्जाम में ही बच्चों की मम्मी ने इतना टीवी देखा है। तो कह सकते हैं कि नंबर वन की पोजीशन पे है आपका anupama, जहां पे 3.2 टीआरपी निकल कर आई है, जहां पे माया जो है अनुज पे डोरे डाल रही थी, गले लगा रही थी, किस कर रही थी, वो फैंस को झटका दे गया है। बात करते हैं नंबर टू की पोजीशन पे है आपका gum hai kissi kay piyar mein. भाई gum hai kissi kay piyar mein जो है आप ट्रोल कर लो, कुछ भी कर लो, और अब तो भैया ये शो नंबर वन की पोजीशन बनने की तैयारी चल रही है, क्योंकि साई के लिए पार्टनर जो ढूंढा जा रहा है, तो ऐसे में इसकी टीआरपी निकल कर आई है 2.7। अब बात आती है नंबर थ्री की पोजीशन पे किसने बनाई है जगह। भाई आपका प्यारा सबसे प्यारा शो yeh rishta kya kehlata hai. अब rajan shahi जय सोनी को कहीं जाने नहीं देंगे, आप चाहे जितना कहते रहें अभीरा को एक कर दो, अभीरा को एक कर दो, अब rajan shahi आज की टीआरपी देखकर जो है आगे की कहानी रचने वाले हैं, क्योंकि होली सेलिब्रेशन करने वाले हैं। ये चीज़ हमने आपको बता दी थी। लेकिन नंबर थ्री की पोजीशन पे टीआरपी भी बहुत अच्छी निकाली है 2.5। अब बात आती है आपके नंबर फोर की पोजीशन पे कौन है। भैया चाहे चीनी हो, imli हो, अथर्व हो, इन तीनों पे कहानी कितनी भी घूम ले, लेकिन गुलखान को लगा कि शो की टीआरपी बढ़ा देनी चाहिए अब न्यू एंट्री देकर। तो ऐसे में जो है हैंडसम मुंडे की एंट्री होने वाली है, कहानी हटकर होने वाली है। और भाई अब तो अथर्व और imli का प्यार का इजहार भी हो गया है, तो ऐसे में उसकी टीआरपी निकल कर आई है 2.4। भाई आप कहेंगे इस बार बीआरसी बड़ा मेहरबान हो गया है आपके स्टार प्लस पे। भाई स्टार प्लस इंडिया में सबसे ज़्यादा देखा जाता है, केबल की प्रॉब्लम हो गई थी इसीलिए लोग पागल हो गए थे, क्या करें क्या देखें क्या ना देखें, इसलिए बीआरसी भी हैरान हो गया था। टीआरपी बहुत कम थी इसलिए रिलीज़ नहीं की थी, इस हफ्ते उसने रिलीज़ कर दिया है क्योंकि केबल आपके घर में पहुंच गए हैं। बात आती है आपके नंबर फाइव की पोजीशन पे किस शो ने बनाई है जगह। भाई कोई कहता है नागिन बनाएगा, कोई कहता है कुमकुम बनाएगा, कोई कहता है यह चाहते बनेगा, कोई कहता है पांडे स्टोर बनाएगा।
लेकिन आप बताइए नंबर फाइव की पोजीशन पे किसने बनाई है जगह? भाई चलिए, जब तक आप सोचेंगे हम बता ही देंगे। वो है faltu. भैया faltu की कहानी फैंस के दिल को नहीं भा रही है, लेकिन टीआरपी निकाल कर दे रही है। ये तो वही हाल हो गया, गुम पसंद नहीं आता लेकिन टीआरपी निकल कर आ रही है। भैया अब जब faltu अपने ससुराल पहुंच गई है, ना जाने कितने राज खुलने वाले हैं। तो ऐसे में उसकी टीआरपी आई है 2.2। आपको लगता है कि अब कोई शो जो है स्टार प्लस पे नया लॉन्च होगा? भैया इस बार तो सारे शो अच्छी टीआरपी लेकर आए हैं, फिर चाहे कोई स्लॉट किंग है या नहीं है, लेकिन अच्छी टीआरपी निकल कर आई है। और जो स्लॉट किंग है उन्होंने अपने पॉइंट काफ़ी अच्छे बढ़ाए हैं। तो ये है top 5 show. बाकी शो की अगर आपको टीआरपी देखनी है तो Roj ka Drama dot com site पर आप जाकर देख सकते हैं, सारी टीआरपी आपको वहाँ मिल जाएगी। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।